चिल्ड्रन, आज हम देखेंगे आपके व्हाट आर लॉन्गिट्यूड्स। कल हमने लैटिट्यूड्स देखा था, इट मीन्स अक्षांश रेखाएं हमने पढ़ी थी। देन हमने अर्थ के ऊपर जो जोन्स हैं, हमने उन जोन्स को देखा था कि कितने टाइप्स के हीट जोन्स हैं ऑफ द अर्थ। तो फर्स्ट हमने टोरिड जोन देखा, सेकंड टेम्परेट जोन देखा और थर्ड हमने देखा था फ्रीगिड जोन। हमने थ्री देखे थे, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे व्हाट आर लॉन्गिट्यूड्स। देखिए आप इस पिक्चर को देखिए ना, इसमें ये लॉन्गिट्यूड्स दिखाई हुई हैं। ओके, देखिए आपको दिख रही है ये सारी लॉन्गिट्यूड्स हैं। तो आपको डिफरेंस पता होना चाहिए लॉन्गिट्यूड्स में और लैटिट्यूड्स में। ओके, ये लॉन्गिट्यूड है और लैटिट्यूड कल आपने देखी थी। ओके, तो आप देखिए लैटिट्यूड, ये लैटिट्यूड्स हैं, ठीक है, जो इक्वेटर के साथ साथ चल रही हैं। देन ये लैटिट्यूड्स हैं, इट मीन्स लेटी हुई है। और लॉन्गिट्यूड जो लंबी है, ठीक है, जो खड़ी है, हम उनको क्या कहेंगे? लॉन्गिट्यूड, देशांतर कहते हैं जिनको हिंदी में। To fix the position of a place it is necessary to know something more than the latitude of that place. किसी भी प्लेस, स्थान की स्थिति को जब बताने के लिए उस स्थान के हमें लैटिट्यूड, अक्षांश के अतिरिक्त कुछ और इंफॉर्मेशन की भी हमें नीड होती है। You can see for example that Tonga island in the Pacific Ocean. देखिए पैसिफिक ओशन में एक टोंगा आइलैंड है and Mauritius island in the Indian Ocean, और इंडियन ओशन ये क्या कहते हैं, तो उनकी स्थिति जानने के लिए हमें यह पता करना होगा कि नॉर्थ पोल, उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से जोड़ने वाली जो लाइन है उसकी ईस्ट या वेस्ट की ओर स्थानों की दूरी कितनी है। इट मीन्स हमें इस लाइन के ईस्ट या वेस्ट में जो स्थान है उनकी हमें दूरी पता होनी चाहिए, ठीक है। देखिए जीरो डिग्री के इधर अगर हम ईस्ट थर्टी डिग्री ईस्ट लिखा है, इधर सिक्सटी डिग्री ईस्ट लिखा हुआ है, इधर thirty degree west, sixty degree west, तो हमें जीरो डिग्री से थर्टी डिग्री तक की दूरी का पता होना चाहिए। ओके, आगे north pole to this these lines of references और called the meridians of longitude. और जो ये लाइनें हमने अभी देखी है ना, रेफरेंस लाइनें, इन्हीं को हम लॉन्गिट्यूड मेरिडियंस, देशांतरीय यामोत्तर कहते हैं, ठीक है।
And the distance between them are measured in degrees of longitude. और इनके बीच का जो डिस्टेंस है, जो हमने अभी भी देखा है कि जीरो डिग्री से थर्टी डिग्री, तो हम डिग्री में ही मेंशन कर रहे हैं ना, तो हम इसकी दूरी को, जो लॉन्गिट्यूड से इनकी दूरी को डिग्रीज में मेजर करते हैं। अक्षांश को भी तो मेजर करते थे डिग्रीज में। Each degree is further divided into minutes, और प्रत्येक डिग्री को मिनट्स में डिवाइड कर दिया जाता है। इट मीन्स एक डिग्री को मिनट्स में डिवाइड किया जाता है। एंड मिनट्स इनटू सेकंड्स, और मिनट्स को किसमें डिवाइड किया जाता है? सेकंड्स में। They are semi circles and the distance between them decreases steadily polewards until it becomes zero at the poles where all the meridians meet. ये क्या कह रहे हैं देखिए, इसके आप इसको ही देखना है जो ग्लोब दिखा रखा है। ये कह रहे हैं, अभी हमने देखा कि लॉन्गिट्यूड्स को डिग्रीज में मेजर किया जाता है और प्रत्येक डिग्री को हम मिनट में और मिनट को सेकंड में हम डिवाइड कर लेते हैं। ये सेमी सर्कल दिख रहा है आपको, अगर मैं इसको हाफ को आप देखो ना, जीरो डिग्री के देखो तो आपको सेमी सर्कल दिखेगा, ये हाफ हाफ दिखेगा, तो ये अर्धवृत्त है। और इनके बीच की जो दूरी है वो देखिए, अगर हम ये जो लाइनें हैं ये कहाँ जा रही हैं, नॉर्थ पोल की साइड अगर हम देखें ध्रुवों की तरफ बढ़ने पर डिक्रीज हो रही है। इनके जो बीच की दूरी है, आप देखो ना बीच की दूरी, यहाँ जीरो डिग्री के अगर हम इधर देखेंगे ये लाइन छोटी है छोटी है, फिर देखो कितनी कम होती जा रही है बिल्कुल। तो पोल्स की तरफ बढ़ने पर डिक्रीज होती है इनके बीच की दूरी, और पोल्स पे जाके तो बिल्कुल नील शून्य हो जाती है। और जहाँ सभी लॉन्गिट्यूड्स आपस में मिलती हैं, ये देखो ऊपर की साइड में नॉर्थ पोल के पास जहाँ वन एटी लिखा हुआ है, वन फिफ्टी डिग्री, सारी सारी लाइनें आपस में यहाँ मिल रही हैं, नॉर्थ पोल पे मिल रही है ना सभी, सारी लॉन्गिट्यूड्स ये आपस में यहाँ पे मिलती हैं। ओके ठीक है। Unlike parallels of latitudes, latitude की अगर हम बात करें, अक्षांश रेखाओं, all meridians are of equal length. अगर हम अक्षांश समानांतर रेखाओं से भिन्न सभी लॉन्गिट्यूड्स की अगर हम बात करें तो इनकी लंबाई समान होती है, इनकी लेंथ समान होती है। Thus it was difficult to number the meridians, इसीलिए इन्हें सिर्फ मेरिडियंस में, इट मीन संख्याओं में व्यक्त करना कठिन होता है कि हम सिर्फ इनके संख्याओं में इनको व्यक्त करें कि one eighty like this. Hence all countries decided that the count should begin from the meridian which pass through Greenwich where the British Royal Observatory is located. अब हम इनको काउंटिंग में नंबर्स में तो हम इसको व्यक्त कर नहीं सकते, बहुत डिफ़िकल्ट टास्क है। तो तभी सभी कंट्रीज़ ने डिसाइड किया कि ग्रीनिच, ग्रीनिच जहाँ ब्रिटिश रॉयल ऑब्जर्वेटरी, रॉयल राजकीय ऑब्जर्वेटरी वेधशाला स्थित है, जहाँ ब्रिटिश राजकीय वेधशाला स्थित है, उससे गुजरने वाली मेरिडियन यामोत्तर से पूर्व और पश्चिम की ओर गिनती शुरू की जाए। इट मीन्स मेन लाइन कौन सी मान ली गई? ग्रीनिच, जो कि ब्रिटिश या राजकीय वेधशाला से पास होती है और अदर कंट्रीज में भी जाती है, तो हम बाद में देखेंगे। तो वहाँ से एक रेखा खींच दी गई, ग्रीनिच बोलते हैं जिसको, ठीक है, ग्रीनविच। दिस मेरिडियन, जो एक ग्रीनविच है, ये जो मेरिडियन है ग्रीनविच यामोत्तर, is called the prime meridian. इस यामोत्तर को प्रमुख यामोत्तर मेरिडियन कहा गया कि ये प्रमुख है, बिकॉज इसी से तो टाइम डिसाइड होगा ना वर्ल्ड का। Its value is 0 degree longitude and from it we count 180 degree eastward and as well as 180 degree westwards. ये देखिए अभी हमने देखा, ये जो 0 डिग्री है इसको क्या मान लिया गया? प्राइम मेरिडियन। और यहाँ से हम 180 डिग्री पूर्व या 180 डिग्री पश्चिम तक इसको काउंट करेंगे। देखो ईस्ट है तो इधर आपका ईस्ट हो जाएगा पूर्व और उधर वेस्ट हो जाएगा पश्चिम की साइड में। ओके, इंडिया के मैप में राजस्थान वेस्ट में आता है ना, और जो ईस्टर्न कंट्रीज हैं वेस्ट, वेस्टर्न कंट्रीज, ठीक है। आगे देखिए, the prime meridian and 180 meridian divide the earth into two equal halves. देखिए बेटा, जो प्राइम मेरिडियन है, हमने जो 0 डिग्री देखी है ना, ये देखिए ये 0 डिग्री जो है ये हमारे इसको इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती है, टू इक्वल पार्ट्स। ये देखो ये जो 0 डिग्री है, ठीक है, ये जो 0 डिग्री टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रही है, दिख रहा है आपको, इधर वाले पार्ट्स में, इधर वाले पार्ट्स में। ये आपका वेस्ट है, ये आपका ईस्ट है, तो ये टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रही है। और जो मैंने कहा था कि ये हाफ देखते हैं तो सेमी सर्कल बनता है, ओके, तो ये सब आपको अच्छे से क्लियर होना चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं, आप इसी के थ्रू समझ सकते हो, ऐसे आप नहीं समझ पाओगे। In the eastern hemisphere and the western hemisphere, हम इसको पश्चिमी गोलार्ध और पूर्वी गोलार्ध कहेंगे। और लैटिट्यूड जो है वो उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में डिवाइड करती थी, और लॉन्गिट्यूड ईस्टर्न और वेस्टर्न हेमिस्फीयर में। Therefore the longitudes of a place is followed by the letter E for the east और वेस्ट के लिए डब्ल्यू। जैसे नॉर्थ के लिए हम एन लगाते हैं, साउथ के लिए एस, लाइक दिस, वेस्ट के लिए डब्ल्यू और ईस्ट के लिए E. It is however interesting to note that 180 degree east and 180 degree west meridians are on the same line. Yes, ये देखिए 180 डिग्री या और वो सेम लाइन पे है, ठीक है। जो ऊपर हमने पिक्चर देखी थी उस पर आप देखो सभी ध्यान से कि ये देखिए ऊपर ये नॉर्थ पोल के 180 लिखा हुआ है, ठीक है, 150 इधर ईस्ट है, 150 वेस्ट इधर, इट मीन्स 180 एक ही लाइन है। ईस्ट और वेस्ट वाली जो 180 लाइन है ना वो एक ही है, 0 डिग्री 180 ईस्ट या 180 डिग्री वेस्ट सब एक ही है। देखो एक पे ही है, 180 डिग्री लिखा हुआ है यहाँ पे, ना तो ईस्ट लिखा ना वेस्ट, इट मीन्स ये सेम है। ये इंटरेस्टिंग है ना कि एक ही लाइन है, मिल घूम पूरा वर्ल्ड आपको देखते हो ना मैप एक ही आ जाता है, ग्लोब आपने देखा है गोल है तो उस मिल जाती है आपस में।
Now look at the grid of the parallels of the latitudes and meridians of longitude on the globe figure 2.6। अब आपको ये फिगर देखना है, इसमें लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड दोनों दिखाई हुई है, प्राइम मेरिडियन दिखाई हुई है और इक्वेटर भी दिखाई हुई है। Okay, you can locate any point on the globe very easily. आप ग्लोब के ऊपर किसी भी पॉइंट को इजीली लोकेट कर सकते हो। इफ़ यू नो, अगर आप जानते हो कि वो कितने लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड पर है, देन आप उस पैलेस को अच्छे से लोकेट कर सकते हो। For example Dhubri in Assam, Assam एक जगह है Dhubri, is situated at 20 degree north, वो 20 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड के ऊपर है और 90 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड। तो आपको देखो इसमें जाना होगा, ठीक है, 20 डिग्री नॉर्थ दिया हुआ है, ओके, तो आपको जाके धुबरी को लोकेट करना है। 20 डिग्री या इट मीन्स ये तो 0 डिग्री है, ये 20 डिग्री वन एंड हाफ है, तो इसमें कितना दिया हुआ है 20 डिग्री, तो आपको देखना है 26 डिग्री, तो 26 डिग्री इसके थोड़ा सा मान लो ऊपर होगा, ठीक है, लाइक यहाँ पे अगर हम कर लें कि चलो यहाँ मान लेते हैं 23 के थोड़ा होगा 26, और 90 डिग्री पूर्वी देशांतर पर 90, तो ये 60 दिखा दिया हुआ है आपका, ये देखो 60 है, तो 60 के थोड़ा सा अगर हम ऊपर जाएँ तो 90 हो जाएगा, इधर 90 थोड़ा सा ऊपर अगर हम लगाएँ, ठीक है, अगर थोड़ा सा ऊपर जाएँ, ये देखो, तो यहाँ पे मान लो, ओके, तो आपको कहाँ करना है कि यहाँ अगर हम, यस, ये देखिए, ये 26 यहाँ हो जाएगा, 90 डिग्री, ये 90 डिग्री चलता हुआ आ रहा है, ये 60 डिग्री, ये 90, ये 60 डिग्री है, ये 90 डिग्री वाली लाइन है, ये 90 डिग्री वाली लाइन है। और अब हमें 26 हमने देखा था, तो ये 23 था, तो 26 हम यहाँ लगा लेते हैं कि 26 वाली लाइन यहाँ से ऐसे जाएगी, तो इट मीन्स ये धुबरी यहाँ हुआ, ठीक है। तो आपको देखना है क्योंकि 60 डिग्री तो ये है, देन 90 डिग्री ये है, ओके, और 23 वन एंड हाफ ये है, ठीक है, तो 26 ये जाएगी ऐसे, और ये इधर से जा ही रही है, तो दोनों जहाँ पे आपस में कट कर रही है ना, वो ये धुबरी है, ओके। तो आपको ये करना है, खुद के मैप से भी आपको करना है, ओके। चलिए आगे चलते हैं हम। धुबरी को हमने देखा ना, तो जहाँ आपस में कट करेंगी वो स्थान वहीं मिलेगा, लेकिन कट होनी चाहिए दोनों आपस में। इसके लिए आपको लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड्स का पता होना चाहिए। तो हमने अभी ये किया, धुबरी को हमने देखा। To understand this clarify draw equidistant vertical and horizontal lines on a paper. इसके लिए आपको एक पेपर लेना है, देखो दिखा रखा है, आपको एक <clears throat> पेपर लेना है, उस पर आपको हॉरिजॉन्टल, ठीक है, <clears throat> और वर्टिकल दोनों टाइप की लाइनें खींचनी है। देखो वर्टिकल हॉरिजॉन्टल दोनों है, क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर, ठीक है। और जो label the vertical rows with numbers, vertical rows को आप नंबर से देखो वन टू थ्री फोर, ये आपकी वर्टिकल रोज हो गई। हॉरिजॉन्टल रोज को आप लेटर से ड्रॉ कर सकते हो, like A B C D, देखो ए बी सी डी दिखा हुआ है, ठीक है। Draw some circles randomly on points where these horizontal and vertical lines intersect each other. और आपको देखो रेड कलर से चाहे आपस में कट कर रही है ना दोनों लाइनें, वहाँ पे इन्होंने सर्कल बना रखा है, छोटा A small A B C D जहाँ लिखा हुआ है, ओके, स्मॉल कैपिटल लेटर से, तो ये आपस में कट कर रही है, इट मीन्स हम यहाँ पे पता लगा सकते हैं कि कौन सा स्थान कहाँ पे है, ठीक है। Let vertical lines represent east longitudes. और जो वर्टिकल लाइंस है ना, ये जो वर्टिकल लाइंस हैं ये सारे कौन से लॉन्गिट, ये कौन से हैं, ईस्ट लॉन्गिट्यूड है ये east, okay, it means one two three four, ये ईस्ट लॉन्गिट्यूड है, ये लॉन्गिट्यूड है। हम लिख लेते हैं इसके ऊपर कि कौन से लॉन्गिट्यूड्स हैं ये, ये जो है ये वन टू थ्री, ये सारे ईस्ट लॉन्गिट्यूड है, ये ईस्ट लॉन्गिट्यूड है क्योंकि लंबे हैं, ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। And horizontal lines are the north latitude, it means ये पूरा ईस्ट और नॉर्थ के बारे में बता रखा है, ईस्ट और नॉर्थ, ओके। अब हम देखेंगे, now you will see that circle A is located on B degree north latitude and one degree long latitude. अब ए के बाद हम बात करें तो बी देखिए एट वन डिग्री लॉन्गिट्यूड के ऊपर है और बी डिग्री लैटिट्यूड के ऊपर है। अगर हम इसकी ए स्मॉल ए की बात करें तो आपको ये अच्छे से बेटा होना चाहिए। इसकी अगर हम बात करें तो ये हमारी वन डिग्री है, वन डिग्री क्या है हमारा ये लॉन्गिट्यूड जो कि ईस्ट लॉन्गिट्यूड है, और ये बी डिग्री क्या है लैटिट्यूड। तो हम बता सकते हैं ना कि जो ए प्लेस है वो वन डिग्री लॉन्गिट्यूड, ठीक है, ईस्ट, और बी डिग्री लैटिट्यूड नॉर्थ इसके ऊपर स्थित है, ठीक है। तो हम इसकी स्थिति बता सकते हैं। तो ये आपको खुद से करके देखना है और अदर सर्कल्स को आप फाइंड आउट करना है। अब आपको ये मैप देखना है जो कि वर्ल्ड का मैप है, ओके। ये देखिए पैसिफिक ओशन दिया हुआ है यहाँ पे, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका लिखा हुआ है सेवन पॉइंट पे डाल के। देन ये देखिए अटलांटिक ओशन है, अटलांटिक ओशन है, दिख रहा है आपको बीच में बिल्कुल दिख रहा है। देन इंग्लैंड लिखा हुआ है छोटे छोटे वर्ड्स में, ओके। इधर देखिए इंडियन ओशन लिखा हुआ है, इंडिया, चाइना, ये सब लिखा हुआ है। तो बच्चों आपको इसमें एक लाइन और दिख रही होगी, बड़े बड़े शब्द में ग्रीनविच लिखा हुआ है जहाँ पे, ये देखो ये लिखा हुआ है ग्रीनविच, ओके। ये लाइन जा रही है डॉट्स वाली, ये वाली क्या है ग्रीनविच, जो इंग्लैंड में से पास होके जा रही है, इधर फ्रांस में से पास हो रही है। तो टोटल फाइव कंट्रीज है जहाँ से ये पास होके जाती है, ओके।
तो देखिए इधर बिफोर लिखा है, इधर अहेड लिखा है, ये ऐसा क्यों भाई? ग्रीनविच हमने देखा था ना जीरो डिग्री प्राइम मेरिडियन, ठीक है। बिफोर इट मीन्स ये जो टाइम है इधर का, यहाँ पे इधर क्या चलता है हमारा वेस्ट, तो वेस्ट का टाइम बिफोर इट मीन्स पीछे चलेगा। और ये अहार्ड लिखा हुआ इट मीन्स पूर्व, तो पूर्व का टाइम इससे कहाँ चलेगा, आगे चलेगा, आगे चलेगा ना। और अभी हमने देखा था कि पूर्व में तो इंडिया भी है, देखो अभी हमने देखा ये रहा, पूर्व में तो हमारा इंडिया भी आता है, इट मीन्स हमारा टाइम इससे आगे चलेगा। अब ये देखा ना अहर्ड आगे चलेगा। ओके, ये इंडियन ओशन दिया हुआ है तो आपको ये मैप भरना है बेटा। ये देखिए पैसिफिक ओशन है इधर और इधर भी है पैसिफिक ओशन, ये देखिए पैसिफिक ओशन, क्योंकि इसको गोल करेंगे तो आपस में मिलेंगे, है ना। और अटलांटिक ओशन जो है वो अमेरिका और साउथ अमेरिका और इधर इनके बीच में से ये अटलांटिक ओशन बहता है। ओके, और इंडियन ओशन इंडिया के नीचे है। ये आपका वर्ल्ड का मैप है जो आपको देखना है अच्छे से। ओके, अब हम देखेंगे लॉन्गिट्यूड, देशांतर रेखाएँ एंड टाइम समय। The best means of measuring time is by the movement of the earth. समय को मापने का सबसे अच्छा साधन जो है वो earth, the moon and the planet. It means हमें किसी समय को मेजर करना है तो सबसे अच्छा इक्विपमेंट है हमारे पास अर्थ, मून और प्लानेट्स। इनकी जो गति है, मूवमेंट्स है वो है, उनकी गति के थ्रू हम समय को मेजर कर सकते हैं टाइम को। The sun regularly rises and sets every day and naturally. आपको अच्छे से पता है कि सूर्य जो है वो सूर्य उदय भी होता है और सूर्य अस्त भी होता है और डेली होता है। It is the best time keeper throughout the world. और ये थ्रू आउट द वर्ल्ड पूरे मतलब विश्व में समय निर्धारण का सबसे अच्छा साधन है सन, सूर्य। ठीक है, पहले के लोग तो बिना घड़ी के टाइम बता देते थे सन की कंडीशन को देख के। Local time can be reckoned by the shadow cast by the sun, which is the shortest at the noon and longest and sunrise and sunset. स्थानीय समय का जो अनुमान है सूर्य के द्वारा जो शैडो, जो परछाई बनती है उसे लगाया जा सकता है। दोपहर में आप देखते हो सबसे छोटी शैडो बनती है, आप लोग अगर देखते हो खुद की आप लोगों की, और सूर्योदय और सूर्यास्त के समय आप लोगों की शैडो बहुत लंबी होती है। When the prime meridian of Greenwich, जो हमने अभी देखी थी, जो इंग्लैंड में से होके जा रही थी ना, has the sun as the highest point in the sky, all the places along this meridian will have mid day और नून। ग्रीनविच पर, ग्रीनविच पर स्थित जो मुख्य मेरिडियन है जो हमने अभी देखी थी, उस पर अगर सूर्य जिस समय आकाश में सबसे ऊंचे बिंदु पर होगा तो उस समय मेरिडियन पर सभी स्थानों पर दोपहर होगी, सर पे होगा, ठीक है, बिल्कुल सर के आकाश के सबसे ऊंचे बिंदु पर, तो क्या होगा, मिड डे होगा। As the earth rotates from west to east, आप सभी को पता है पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की तरफ रोटेट करती है। Those places east of Greenwich will be ahead of Greenwich.
Time and those the west will be behind it. अभी हमने देखा था ना फिगर 2.8 वर्ल्ड मैप देखा था हमने, जिसमें बिफोर और अहेड लिखा था, और मैंने आपको कहा था कि ग्रीनविच समय से आगे होगा, कौन सा, जो पूर्व में कंट्रीज है, और जो पश्चिम में है वो पीछे चलेंगी। तो हमने देखा था हमारा इंडिया तो पूर्व में है, तो इंडिया भी तो आगे चलेगा ना इस, इसके टाइम से। The rate of difference can be calculated as follows. The earth rotates 360 degree in about 24 hours. देखिए पृथ्वी जो है वो 24 घंटे में अपने एक्सिस पर घूमती है, 360 डिग्री घूम जाती है। 24 घंटे में 360 डिग्रीज वो घूम जाती है। इट मीन्स 24 घंटे में, इट मीन्स एक दिन हो गया ना आपका। विच मीन्स, जिसका मतलब है 15 डिग्री एन आवर, कि 15 डिग्री को एक घंटे में कवर करती है वो। 360 डिग्री है तो 15 डिग्री कितने घंटे में कवर करती है, एक घंटे में। और एक डिग्री को कितने में, 4 मिनट में। एक डिग्री को वो 4 मिनट में कवर करती है और 15 डिग्री को एक घंटे में और 360 डिग्री को 24 घंटे में। ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि एक डिग्री को पास करने के लिए पृथ्वी को कितना टाइम लगता है, तो 4 minute. Okay, when it is 12 noon at Greenwich, अगर ग्रीनविच पर 12 बजते हैं, ठीक है, ग्रीनविच पर कितने बज रहे हैं, 12, तो द टाइम ऑफ द 15 degree east of Greenwich will be, और हमें ईस्ट 15 डिग्री ईस्ट का टाइम लगाना है। तो अभी हमने देखा कि एक डिग्री को पास करने में 4 मिनट लगते हैं, तो 15 डिग्री को पास करने में कितना मिनट लगेगा, तो 15 को 4 से डिवाइड करेंगे तो 60 मिनट, इट मीन्स एक घंटा। ठीक है, ahead of Greenwich time which means 1 P M. अब एक घंटा लग रहे हैं तो इट मीन्स जो ग्रीनविच पर 12 बज रहे हैं तो पूर्व में हमने देखा पूर्व का टाइम तो आगे चलता है, तो इट मीन्स एक घंटा आगे चलेगी, तो पूर्व में कितना बजेगा, 1 पी एम। और अगर हम 15 डिग्री वेस्ट ऑफ ग्रीनविच की बात करें तो वो पीछे चलते हैं, तो वही 60 हो गए एक घंटा, तो एक घंटा इधर पीछे तो 11 एम। तो पश्चिम में तो 11 बजेंगे और पूर्व में 1 बजेगा, एक घंटे का गैप आ रहा है ना। Similarly at 1 degree 80 it will the midnight, और ऐसे ही 180 डिग्री पर अगर 12 बज रहे हैं तो वहाँ रात होगी क्योंकि वो एक ही डिग्री पे आती है। ठीक है, at any place a watch can be adjusted to read 12 o'clock when the sun is at the highest point in the sky. For example when it is a mid day. किसी भी स्थान पर जब सूर्य आकाश में सबसे हाई लेवल पर, हाई बिंदु पर होता है तो दोपहर में उस समय घड़ी में दिन के 12 बजते हैं। आपको पता है सबसे ज़्यादा धूप हमें उस टाइम लगती है। The time shown by such a watch will give the local time for that place. और हाँ, इस प्रकार घड़ी के द्वारा जो दिखाया गया समय है उस स्थान का वो लोकल टाइम होता है। You can see that all the places on a given meridian of longitudes have the same local time. आप देख सकते हैं कि दिए गए जितने भी देशांतरीय मेरिडियंस हैं उन सभी स्थानों पर का स्थानीय समय समान है। Why do we have standard time? अब हम मानक समय क्यों मानते हैं, ऐसा क्यों है? The local time of places which are on different meridians are bound to differ. देखिए अलग-अलग यामोत्तर पर स्थित स्थानों के जो लोकल समय में अंतर भी तो होता है।
क्योंकि लोकल स्थान है अलग अलग जगह पे है तो थोड़ा बहुत तो होता ही है। तो जो डिफर होता है ना, उससे क्या होता है, for example it will be difficult to prepare a time table for trains. अब लोकल टाइम अलग अलग है तो हमारे लिए कितना मुश्किल होगा कि हम रेलगाड़ियों के लिए टाइम टेबल डिसाइड करें, क्योंकि किसी के तो बारह बज रहे होंगे, किसी के साढ़े बारह हो रहे होंगे, क्योंकि सबका टाइम अलग अलग है अगर कोई सन के अकॉर्डिंग चले तो। विच क्रॉस सेवरल लॉन्गिट्यूड्स, क्योंकि वो अलग अलग लॉन्गिट्यूड्स को कवर करेगी, बहुत से देशांतरों से होकर जब गुजरने वाली रेलगाड़ियों के लिए तो वो दिक्कत हो जाएगी ना। In India for instance there will be a difference of about one hour and forty five minutes in the total time of Dwarka in Gujarat and Dibrugarh in Assam. It means east to west की बात कर रही है। भारत में गुजरात के द्वारिका तथा असम के डिब्रूगढ़ के लोकल टाइमिंग में एक घंटा और पैंतालीस मिनट का अंतर होगा। कितना अंतर होगा देखो। It is therefore necessary to adopt the local time of some central meridian of a country as the standard time for the country. इसलिए यह नीड होगी, यह आवश्यक है कि देश के मध्य भाग से होकर गुजरने वाली किसी भी मेरिडियन को स्थानीय समय को देश का मानक समय मान लिया जाए। इट मीन जो कंट्री के बीच में से जाती हो, ओके, कंट्री के बीच में से जाती हो। In India the longitude of eighty two one and half degree east, it means eighty two degree thirty east is treated as the standard meridian. देखिए भारत में साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी को, पूर्वी को मानक यामोत्तर माना गया है, ईस्ट पूर्वी देशांतर को। The local time as this meridian is taken as the standard time for the whole country. और यहाँ का जो इस रेखा का जो लोकल समय है ये पूरे देश का लोकल समय माना जाता है। It is known as the Indian standard time, और इसको हम भारतीय मानक समय के नाम से जानते हैं, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम। तो कितना है, 82 डिग्री 30 ईस्ट। ओके, अभी देखिए एक एग्जाम्पल दिया है। Kabir lives in a small town near Bhopal. Kabir जो है वो एक भोपाल के स्मॉल टाउन में रह रहा है। Okay, he tells that his friend Ashok that they will not be able to sleep tonight. वह अपने मित्र आलोक से कहता है कि आज रात में वो सो नहीं पाएँगे। क्यों? A day and night cricket match between India and England has started at two P M in London. Kabir Bhopal के निकट छोटे से नगर में रहता है। वह अपने मित्र आलोक से कहता है कि आज रात में वो सो नहीं पाएँगे। भारत और इंग्लैंड के बीच एक क्रिकेट मैच है जो लंदन में दो बजे शुरू होगा। लंदन में कितने बजे शुरू होगा? दो बजे। ठीक है, मेरिडियन वहाँ से जा रही है, main meridian Greenwich. This means that the match would begin at seven thirty P M in India. और हम आते हैं पूर्व में, तो पूर्व में टाइम आगे चलता है। तो जो इंडिया का समय है बेटा, ग्रीनविच से साढ़े पाँच घंटे आगे चलता है। तो साढ़े पाँच घंटे आगे, तो दो में हम साढ़े पाँच जोड़ेंगे तो साढ़े सात बजेंगे इंडिया में। And finish well into the night, और आधी रात को ख़त्म होगा। Do you know what is the time difference between India and England? तो आपको टाइम डिफरेंस पता करना है, जो हमने अभी देखा था।
कि एक डिग्री को चार मिनट में पृथ्वी पूरा करती है तो देखो इंडिया की मेरिडियन तक आते आते साढ़े पाँच घंटा आगे चला जाता है। India located east of Greenwich at twenty degree thirty east is five hours and thirty minutes ahead of G M T. G M T Greenwich. Bharat Greenwich के पूर्व में है, साढ़े बयासी डिग्री पूर्व में स्थित है। यहाँ का समय ग्रीनविच समय से पाँच घंटा तीस मिनट आगे है। इसलिए जब लंदन में दोपहर के दो बजेंगे तो हमारे यहाँ साढ़े सात शाम के बजेंगे। Some countries have a great longitudinal extent and so they have adopted more than one standard time. कुछ देशों का जो देशांतरीय विस्तार है वो एक्सटेंड है, बहुत ज़्यादा अधिक है, जिसके कारण वहाँ एक से अधिक स्टैंडर्ड टाइम लोगों ने माने हैं, अपनाए हैं। For example Russia, there are as many as eleven standard time. रूस में ग्यारह स्टैंडर्ड टाइम को अपनाया गया है। The earth has been divided into twenty four times zones. पृथ्वी को एक एक घंटे वाले चौबीस समय क्षेत्रों में बांटा गया है। Each zone thus covers fifty degree of longitudes. और प्रत्येक जो जोन है, समय क्षेत्र है, वो पंद्रह डिग्री देशांतर तक के क्षेत्र को घेरता है। पंद्रह डिग्री इट मीन्स एक घंटा। ये आपके देन क्वेश्चन आंसर स्टार्ट हो गए। ओके, आपका चैप्टर जो ख़त्म हो गया। Thank you so much. अब आपको एक्सरसाइज करनी है।